Good morning to all of you. Welcome to today's lecture of Clean Room in Pharmaceuticals. आज के इस लेक्चर में बेसिकली हम ये बात करेंगे कि क्लीन रूम्स क्या होते हैं। आप सबने ये सुना होगा Clean Room, Clean Room, लेकिन काफ़ी लोगों के मन में ये डाउट रहता है कि Clean Room को Clean Room बोलते क्यों हैं। तो आज हम ये सारे के सारे डाउट्स क्लियर करेंगे आज के इस लेक्चर में, जिसमें हम क्लीन रूम्स के बारे में डिटेल में बातचीत करेंगे। So starting with today's lecture, सबसे पहले हमारे लिए ये जानना ज़रूरी है कि Clean Room होता क्या है। तो याद रखिएगा कि Clean Room, जैसा कि नाम सजेस्ट करता है, ये यहाँ पे हम जो इन्वायरमेंट रहता है पूरे के पूरे रूम का, उस इन्वायरमेंट को हम कंट्रोल करते हैं। लाइक like अब इन्वायरमेंट में क्या क्या चीज़ें आएंगी, वहाँ पे जो contamination लेवल है उसे, सेकंड जो वहाँ पे प्रेशर है, टेम्परेचर है, ह्यूमिडिटी है और जो पर्सनल एसेस है, इसको अच्छे तरीके से मॉनिटर किया जाता है और मेंटेन किया जाता है इसका सारा डाटा। इसीलिए इसको हम Clean Room बोलते हैं, because clean room के अंदर ये चीज़ फिक्स रखी जाती है कि कितने डस्ट पार्टिकल्स प्रेजेंट होने चाहिए, कितना प्रेशर अलग अलग कंपार्टमेंट्स में होना चाहिए। अब आप बोलेंगे कि ये contamination लेवल क्यों कंट्रोल रखने का, because अगर आप क्लीन रूम्स के अंदर contamination लेवल नहीं कंट्रोल करेंगे तो जो आप एफजी वहाँ पे पैक कर रहे हैं उसके अंदर कहीं पे कुछ डस्ट पार्टिकल्स आ जाएंगे, कहीं पे आपका और कोई चीज़ मिक्स हो जाएगी जिसकी वजह से आपका जो मटेरियल है वो फेल हो सकता है। आफ्टर that pressure, pressure क्यों कंट्रोल करेंगे? प्रेशर बेसिकली इसलिए कंट्रोल करते हैं because एक कंट्रोल्ड एटमॉस्फेयर से जब आप दूसरे एटमॉस्फेयर में मूव करते हैं तो वहाँ पे चांसेस हैं कि बाहर से डस्ट पार्टिकल्स आपका अंदर की तरफ मूव करें, तो इसीलिए जो डिफरेंशियल प्रेशर्स रहते हैं वो अलग अलग रूम्स के बीच में मेंटेन किए जाते हैं। थर्ड वन is temperature. ये टेम्परेचर आपके मटेरियल के रिक्वायरमेंट के हिसाब से और आपकी बॉडी के सूटेबिलिटी के हिसाब से मेंटेन किया जाता है, ताकि जो आदमी वहाँ पे काम कर रहा है वो ईजिली वहाँ पे वर्क कर सके। ह्यूमिडिटी ये भी वैसा मेंटेन किया जाता है जो आपके प्रोडक्ट को हैम्पर ना करे और वहाँ पे ईजिली आदमी काम कर सके। पर्सनल एसेस ये इसलिए कंट्रोल किया जाता है because यहाँ पे हम फाइनल पैकेजिंग करते हैं, ताकि जो भी हमारा आदमी यहाँ पे काम कर रहा है वो वेल एजुकेटेड आदमी हो और उसको पता होना चाहिए कि वहाँ पे क्या क्या एक्टिविटीज़ करनी है और क्या क्या एक्टिविटीज़ नहीं करनी है। यहाँ पे जो हम फिल्टर्स यूज़ करते हैं वो बेसिकली होते हैं HEPA filters, means high efficiency particulate air filters. अब आप बोलेंगे कि हेपा फिल्टर्स ही क्यों यूज़ करते हैं, तो याद रखिएगा कि HEPA filters are basically 99.9% efficient filters, और इन फिल्टर्स में सबसे खास बात ये रहती है कि ये 0.3 माइक्रॉन्स से ऊपर के सारे के सारे पार्टिकल्स को रिमूव कर देते हैं। इवन ये मोस्ट ऑफ द जो आपके बैक्टीरियाज रहते हैं, ये लगभग सारे बैक्टीरियाज को भी रिमूव कर देते हैं और काफ़ी सारे जो वायरसेस प्रेजेंट्स रहते हैं ये उनको भी एयर से रिमूव कर देते हैं। इसीलिए क्लीन रूम्स में आप हमेशा देखेंगे कि हेपा फिल्टर्स का ही यूज़ किया जाता है। इवन जो आपके हीटिंग HVAC systems, जिसको आप बोलते हैं heating ventilation and air conditioning system, उसमें भी जो भी एयर आप Clean Room में डालते हैं उसमें सब में हेपा फिल्टर्स ही यूज़ किए जाते हैं because of its high efficiency. अब हम ये बात करते हैं कि कंटेमिनेशन बेसिकली होता क्या है। अभी लास्ट में मैंने एक स्लाइड में बात बोला था कंटेमिनेशन। अब कुछ लोगों के मन में यही आ रहा होगा कि कंटेमिनेशन होता क्या है। याद रखिएगा, कंटेमिनेशन आपका कोई भी ऐसी चीज़ जो आपके प्रोसेस या फिर आपका जो प्रोडक्ट है उसकी प्योरिटी को डिक्रीज कर सकती है। मीन्स जो भी आप मटेरियल पैक कर रहे हैं, मान लीजिए कोई पाउडर है उसे आप पैक कर रहे हैं, उसमें आके कोई भी ऐसी चीज़, चाहे वो डस्ट पार्टिकल्स हो चाहे बैक्टीरिया हो, कोई भी ऐसी चीज़ जो उसमें आके उसकी प्योरिटी के लेवल को डिक्रीज कर सकती है, जिसकी वजह से आपका जो मटेरियल है वो फेल हो सकता है, उसको बेसिकली हम बोलते हैं कंटेमिनेशन। अब ये जो कंटेमिनेशन होता है इसमें कंटेमिनेंट्स आपके सॉलिड हो सकते हैं, लिक्विड हो सकते हैं, गैस हो सकते हैं, ऑर्गेनिक एंड इनऑर्गेनिक मैटर्स हो सकते हैं, एयरबॉर्न सरफेस पार्टिकल्स हो सकते हैं, स्टैटिक चार्जेस भी हो सकते हैं। अब नेक्स्ट आपके दिमाग में ये चीज़ आ रही होगी कि कंटेमिनेशन बेसिकली होता क्यों है। तो याद रखिएगा कि कंटेमिनेशन के बहुत सारे कॉजेज होते हैं। पहला कि आप मान लीजिए रूम का डोर आप खोल रहे हैं, बंद कर रहे हैं, इन that case ये चांस है कि बाहर का जो एटमॉस्फेयर है वहाँ पे जो डस्ट पार्टिकल्स है वो आपके रूम के अंदर आ सकते हैं, वो एक सोर्स होता है आपका कंटेमिनेशन होने का। सेकेंड सोर्स होता है जो आप एयर सर्कुलेट कर रहे हैं आपके रूम के अंदर, उस एयर के फिल्टर्स प्रॉपर तरीके से नहीं काम कर रहे होंगे तो उसमें जो डस्ट पार्टिकल्स और बैक्टीरिया प्रेजेंट हैं वो रूम के अंदर आ सकते हैं। सेकेंड कि जो आप एक रूम से दूसरे रूम में एंट्री करते हैं तो हो सकता है कि एक रूम में आपका कंट्रोल्ड एटमॉस्फेयर हो लेकिन दूसरे रूम में कंट्रोल्ड एटमॉस्फेयर ना हो। इन that case ये चांस है कि दूसरे रूम से आपका जो कंट्रोल्ड एटमॉस्फेयर है वहाँ पे डस्ट पार्टिकल्स या बैक्टीरिया आ सकते हैं। फोर्थ वन is की पैकेजिंग के लिए हम मैक्सिमम आपका मैन पावर का यूज़ करते हैं, तो जब आदमी आएगा जाएगा इन that case उसके हेयर फॉल हो सकते हैं, उसके कपड़े जो रहते हैं उन कपड़ों से आपका कुछ पार्टिकल्स वहाँ पे गिर सकते हैं। इवन जो रूम आपके बने हुए रहते हैं उसकी जो वॉल्स होती हैं, पेंट्स होते हैं, वहाँ वहाँ से भी छोटे छोटे डस्ट पार्टिकल्स आने के चांसेस रहते हैं। तो ये जो सारी चीज़ें हैं ये बेसिकली हमारा कंटेमिनेशन क्रिएट कर सकती हैं। अब हम बात करते हैं कि पहला तो कि कंटेमिनेशन को बेसिकली मेज़र कैसे किया जाता है क्लीन रूम्स में। तो याद रखिएगा कि कंटेमिनेशन को मेज़र करने का तरीका है कि कितने एयरबॉर्न पार्टिकल्स प्रेजेंट हैं।
याद रखिएगा कितने एयरबॉर्न पार्टिकल्स प्रेजेंट हैं within a cubic feet of air. मतलब आप किसी भी रूम की बात करते हैं तो उसके एक क्यूबिक फीट के अंदर कितने पार्टिकल्स प्रेजेंट हैं, वो उससे हमें ये पता चलता है कि वो जो Clean Room है उसमें कितना contamination प्रेजेंट है। और इसकी जो यूनिट होती है वो बेसिकली हम बात करते हैं माइक्रॉन की। अब नीचे के आप इस चार्ट को गौर से देखिए तो अगर हम ISO क्लासिफिकेशन की बात करते हैं तो ISO क्लासिफिकेशन के हिसाब से यहाँ पे दिया हुआ है कि ISO क्लासिफिकेशन नंबर्स पहले इसमें आप देखेंगे और उसके हिसाब से ये अलग-अलग माइक्रॉन के कितने पार्टिकल्स प्रेजेंट होने चाहिए। तो अगर हम बात करते हैं तो मेजरली हम बात करते हैं ISO क्लासिफिकेशन 4, 5, 6 और 7 के बारे में। लाइक अगर हम आपका ISO क्लासिफिकेशन 4 से बात करते हैं तो ISO क्लासिफिकेशन 4 में आपके जो 0.5 माइक्रॉन के पार्टिकल्स प्रेजेंट होंगे वो 352 माइक्रॉन्स के पार्टिकल्स प्रेजेंट होने चाहिए और 5 माइक्रॉन्स के बिल्कुल नेग्लिजिबल होंगे। वहीं जब आप ISO क्लासिफिकेशन नंबर 5 की बात करते हैं तो यहाँ पे टू लाख थर्टी सेवन थाउजेंड आपके टू पॉइंट टू माइक्रॉन्स के पार्टिकल्स प्रेजेंट होने चाहिए, 3520.5 माइक्रॉन्स के पार्टिकल्स प्रेजेंट होने चाहिए और 5 माइक्रॉन्स के नील। अगर हम यही क्लास 6 की बात करते हैं तो इसमें 0.5 माइक्रॉन्स के आपके 3,52,000 पार्टिकल्स और 5 माइक्रॉन्स के 293 पार्टिकल्स। सिमिलरली अदर क्लासेस में भी आप देख सकते हैं कि 0.5 माइक्रॉन्स के कितने पार्टिकल्स होते हैं, 5 माइक्रॉन्स के कितने रहते हैं एंड इवन अदर माइक्रॉन्स के 0.1, 0.2, 0.3 माइक्रॉन्स के कितने पार्टिकल्स प्रेजेंट होने चाहिए। तो याद रखिएगा कि ये क्लासिफिकेशंस मीन्स ISO क्लासिफिकेशंस जो रहते हैं आपके Clean Rooms के, ये क्लासिफिकेशंस बेसिकली हमको ये बताते हैं कि उस Clean Room के अंदर पर्टिकुलर माइक्रॉन साइज के कितने पार्टिकल्स आपके अलाउड होते हैं। ये देखिए ऊपर लिखा भी हुआ है maximum value of admissible concentrations particles per metre cube equal to और greater than examined quantities listed in the following. Means यहाँ पे ISO क्लासिफिकेशन जो नंबर आपके Clean Room को दिया जाएगा उसके हिसाब से आप ये आइडिया लगा सकते हैं कि इसमें कितने माइक्रॉन के कितने साइज के पार्टिकल्स कितने माइक्रॉन के कितने प्रेजेंट होने चाहिए, उसी के बेस पे ये क्लासिफिकेशन किया जाता है। सो होप आपको Clean Rooms का कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। So that's all for today's lecture. Next lecture में बेसिकली हम बात करेंगे थर्मल इंसुलेशन के बारे में कि थर्मल इंसुलेशन क्या होता है, उसका क्या रोल रहता है and various other things. So till then, good bye, have a nice day.